सुनिये दोस्त आपको कहीं पाटी में जाना है एकदम जल्दी में हैं आप और जानते हैं आपने अपना पसंदिदा जो टी-शोट है उसको आपने धो दिया है अब ये बेचरा भीगा हुआ आप है टेंसन में अब आप ऐसा करते हैं बस एक चोड़ा सा बात हम जानना चाहत हैं इसे सुखने के लिए आप इसे फैला कर रखेंगे जल्दी सुखने के लिए अथवा आप इसको मोड करके एक जगह रखेंगे आप गए बच्चा बच्चा जानता है कि जब इसको आप फैला करके रखेंगे तो ये जल्दी सुखेगा अरे मेरे भाई यही तो सवाल है कि आखिर इसको फैला देने से ये जल्दी क्यों सुखेगा तो आज के इस वीडियो का मकसद है वास्पन और प्रिश्चित्फल इभापोरेशन एंड सर्फेस एरिया तो त्यार हो जाए ये विज्ञान की साहता से समझते हैं कि कपड़े को जब आपने इसको फैला दिया तो इसका पानी जल्दी कैसे सुख गया यह जो पानी है ना यहाँ पर तो यह पानी कैसे इसका जल्दी सुखा तो अब ज़रा देखिए एक वास्पन माने इभापोरेशन के थियोरी है थियोरी ये कहता है कि अगर आप प्रिश्चित्फल मतलब सर्फेस एरिया बढ़ा दीज दिएगा तो इभापोरेशन का जो प्रोसेस है मैंने वास्पन मतलब इसमें से पानी निकल के बाइमंडलर में जाने की जो परकिरिया है वह बढ़ जाएगी तो भाई सहब आप जैसे इसको फैलाते हैं तो इसका प्रिश्चित्फल क्यों बढ़ा देखिए अब देखिए से आपने मैक्सिमम कर दिया अगर इसको और फैला देते हैं तो इसका प्रिश्चित्फल और बढ़ता और भाई से सुखने का जो प्रोसेस है और तेज हो जाता और जल्दी जल्दी सुखता अब दूसरी बात समय कोशिश करते हैं यह देखिए हमारे पास यह माल लीजिए यह चोक है चुली माल लीजिए कि यहां पर पानी गिर गया तो तुरंत आप कप्रा उठाते हैं पोचला लगाते हैं तो क्या करते हैं अपने ध्यान से देखा है आप इस पानी को कप्रे से तो कुछ से लगता बाकी इसको फैला देते हैं अब फैला इसे ही पोचला लगात कर निकल गया अब आते हैं दूसरा एक्जाम पर समझते हैं हमारे पास एक ग्लास पानी है और यह हमारे पास बोतल है हम चाहते हैं पानी सुखे तो अगर इसको इसमें रख दिया तो निच्ची तुरुप से इवैपोरेशन के रहे हैं अब बताइए अगर इसी पानी को अग प्रिष्टिये छेतरफल है यह तो बढ़ गया प्रिष्टिये छेतरफल बढ़ गया मैं सर्फेस एरिया जो बढ़ा तो यह भैपोरेशन के प्रोसेस है वास्पन की जो किरिया है ओ दे दनादन दे दनान हो रही है इसका मतलब ठाली में रखावा पानी इस गिला आसी या इस वोटल में रखे वे पानी के तुलना में थोड़ा जल थोड़ा क्या बहुत जल्दी सुखेगा तो इस तरह से आपको जो बात याद रखनी है अपने एक जाम के लिए याद रखनी है वो यह है कि इभैपोरेशन का प्रोसेस मतलब वास्पन की किरिया को जो प्रभाव प्रोस्पन की किरिया बढ़ेगी मुझे यकीन है कि आपको समझ आया होगा फिर भेट होगी अगले वीडियो में तब तक हसते रहे मुश्कुराते रहे और सदा हसते मुश्कुराते खिलकलाते रहे धन्यवाद